आज एक दिसंबर है, यानी कि AIDS दिवस। तो आइए जानते हैं कि आखिर ये AIDS kaise hota hai और अगर कोई व्यक्ति एचआईवी संक्रमित होता है तो उसके शरीर में क्या लक्षण दिखाई देते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। एचआईवी एक तरह का वायरस है जो AIDS का कारण बनता है। AIDS को एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम कहा जाता है। AIDS एक प्रकार के वायरस से होता है जिसे ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस कहा जाता है। तो आइए जानते हैं कि आखिर एचआईवी कैसे फैलता है। जब कोई पुरुष या महिला किसी एचआईवी संक्रमित व्यक्ति से बिना कॉन्डोम के सेक्स करता है तो इस दौरान एक स्वस्थ व्यक्ति भी एचआईवी संक्रमित हो जाता है। इसके अलावा संक्रमित व्यक्ति के द्वारा प्रयोग की गई सिरिंज का प्रयोग करने से भी एक स्वस्थ मनुष्य भी एचआईवी संक्रमित हो सकता है, या फिर किसी गर्भवती महिला से उसके बच्चे में भी एचआईवी होने की संभावना होती है। अगर कोई संक्रमित महिला अपने बच्चे को स्तनपान कराती है तो ऐसी कंडीशन में बच्चे के एचआईवी संक्रमित होने की संभावना रहती है। ध्यान रखें, AIDS किसी भी संक्रमित व्यक्ति के साथ खाना खाने से, उसके साथ रहने से या उसे छूने से नहीं फैलता है। तो आइए अब जानते हैं कि आखिर किसी एचआईवी संक्रमित व्यक्ति में क्या लक्षण दिखाई देते हैं। जब कोई व्यक्ति एचआईवी संक्रमित हो जाता है तो उनमें निम्न लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे हफ्तों तक चलने वाला बुखार, रात को बहुत ज़्यादा पसीना आना, ठंड लगना, जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों में दर्द, गले में खराश, लाल चकत्ते या दाद हो जाना, लगातार थकान महसूस होना, कमज़ोरी महसूस होना, अचानक वज़न का कम होना और सांस लेने में तकलीफ का होना, जीभ या फिर मुंह पर सफ़ेद धब्बे होना। तो अगर किसी व्यक्ति में ये सभी लक्षण दिखाई देते हैं तो संभावना है कि वह एचआईवी संक्रमित है। इन सभी लक्षणों के चलते जान का खतरा भी हो सकता है, तो इसलिए शुरुआती स्तर पर ही एचआईवी की दवाइयों के साथ इसका सही इलाज करवाने से काफ़ी हद तक बीमारी की रोकथाम की जा सकती है। तो ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ इसे अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें।